और अगर आप देखोगे तो यार इस वीडियो में एक ही चीज की कमी है, मतलब गलत सीन भी हो गए, पेटी पार्टी भी दबा के बन गई, एक चीज अभी भी बाकी है, वो है झाड़ी या स्मोक मैच जैसा ना। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे हुए पबजी तो मोबाइल Gameplay वीडियो में। मतलब यार ये एक ऐसा मैच है जिसमें आधे से ज्यादा टाइम तो यार मुझे पता ही नहीं था कि भाई चल क्या रहा है। मतलब एक जगह पे जाके इतनी गलत चीजें होंगी कि क्या ही बताऊं। मतलब या तो मुझे ही पता नहीं था कि भाई हो क्या रहा है, या तो जो वहां पे दो टीम के बंदे बैठे थे उन्हें नहीं पता था क्या हो रहा है यार, पर जो भी था बहुत ही गलत था। लेकिन फिलहाल के लिए मैं जोर जा रखा हूं, है ना, और नेट भी नशे दे रहे हैं भैया, आगे जाके वापिस आ रहे हैं, और मेरे पे शॉटगन है। और ये जो काले कपड़ों में बंदा है ना भाई, ये बहुत फुर्तीला है कतई। मतलब ये बंदा हर बार बच के निकल रहा था, मुझे नहीं पता कैसे। तीन चार गोली चलाई तब जाके इस भाई की पेटी बनाई गई, नहीं तो यार मुझे लग रहा था भाई ये भग भुग के कहीं आगे पहुंच के मेरी पेटी ना बना दे। खैर आगे भी गोली चल रही है ना धैड़ पैड़, या तो बॉटों पे अत्याचार हो रहा है या तो बंदे एक दूसरे की पेटी बना रहे, तो मैं भी भैया भगते हुए जाता हूं आगे, और एक बंदा भगते हुए मेरी तरफ आता है। अब पहले मुझे लगा ये टीम अप करने आ रहा है बंदा, लेकिन बाद में पता चलता है यार उस बंदे की अपनी चौड़ है, वो गन हटा के भगता है।
ओए आराम से।
और अब देखो विंटर विंटर जा चुका है ना, सर्दी के मौसम लगभग खत्म हो चुके हैं। मतलब मेरे यहाँ पे तो भैया गर्मी होना चालू हो चुकी है, लेकिन पबजी वालों को अभी भी बर्फ वाला मौसम पेलना है। चाहे कुछ भी हो भाई, हर चार में से पांच मैच भाई बर्फ वाले होंगे, बिना मतलब के यार। अब तो मजा भी नहीं आता, पबजी पुराना हो चुका है, कुछ नया निकालो। खैर बर्फ वाले में आपको पता है यार ऊपर क्या वो बक्से होते उसमें गने होती है, तो ये देखो उसके कारनामे।
गाड़ी।
अब देखो एक बंदा गाड़ी लेके आया है, कहां से आया क्यों आया हमें नहीं पता होता, मैं अंधा रस करता हूं। अब यहां पे दो चीज हो सकती है, या तो मैं ही अंधा हो गया हूं, है ना, मुझे बंदा दिख नहीं रहा, या तो उस बंदे की आंख इतनी बढ़िया चल रही है कि भाई न जाने किधर लेटा पड़ा है वो, लेकिन पेल जाता है मुझे। खैर ये टूटा सा पेड़ होता है तो इसके पीछे भैया गिर के रिवाइव वगैरह पेल रहे होते हैं। मैं बोलता हूँ यार चाहे कुछ भी हो इस बंदे को मैं ही पेलूंगा।
अब इस बंदे की पेटी बनाने के बाद मुझे बस एक चीज जाननी होती है कि ये यहाँ पे कहाँ से आया और क्यों आया। और जैसी मैं इसकी पेटी खोलता हूँ ना, मैं समझ जाता हूँ भाई ये ऊपर से आया है। मतलब ऊपर वो जो पेटी आती है ना जहाँ पे M four M four flare gun वगैरह मिलती है, ये वो लूट के आया है। ठीक है, मतलब वो जो बर्फीले गोले होते हैं ना भाई इसकी पेटी में मिले, तो हाँ वहीं से भाई आए हैं। मतलब भाई की जिंदगी देखो, भाई कहीं गाड़ी के पास गए या सीधा पेटी पे गए, उसके बाद भाई ने गाड़ी उठाई, भाई गाड़ी उठा के यहाँ पे ठोके जोर्ज के बगल में, लेटे सांप बने, मुझे नॉक किया, उसके बाद अपनी पेटी बनवा ली। बहुत ही बढ़िया भाई यार, उससे बढ़िया यहीं पे आ जाते हैं ना, थोड़ी यार थोड़ी इज्जत के साथ तो पेटी बनती। मतलब भाई होता हाँ भैया जोर जाया था बंदा, बंदे की अपनी चौड़ थी, लेकिन भाई कहाँ साइड से दो एम फोर लेके आते हैं, उसके बाद अपनी पेटी बना लेते, तो यार मुझे नहीं लगता वहां जाना इतना सही है। मतलब ठीक है अगर आपको कतई गलत ही सीन कर दे तो हाँ बिल्कुल वहीं पे जाओ, लेकिन अगर आपको चौड़ में ढिलना है तो भैया सीधा जोड़ जाओ, वहां जाना यार मतलब ठीक है अगर आपको जाना है तो जाओ, लेकिन यार कम से कम वहां उतरो तो मत। खैर मैंने इस बेरा हाउस में रस कर दिया है, मुझे लगता है एक ही बंदा होता है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। और देखो यार उस बंदे ने भले ही मुझे एक भी गोली नहीं मारी है ना, मतलब बच-बुच के इधर उधर मचल मचल के मैंने उसे पेल दिया, लेकिन जब बैरल एम सात छह दो की आवाज आती है ना सामने से, भाई एक टाइम के लिए फट सी जाती है। मतलब सही है एम फोर चल रही है, ठीक है ए के एम चल रही है, पर भाई बैरल की आवाज पूछो मत। या तो मेरे गेम में ऐसा है कि भाई मुझे हद से ज्यादा सुनाई देती है, फटी हुई आवाज आती है बिल्कुल, या तो यार ये ऐसा ही है, ऐसी चलती है बैरल। खैर जो भी हो, इन लोगों को पेल देते हैं हम। ये आखिरी स्क्वाड के बंदे होते हैं, दो बंदे इधर बैठे होते हैं। अब वो पहाड़ से जो बंदा आया था वो इन्हीं के टीम का था या किसके टीम का था यार हमें कद्दू भी पता नहीं चल पाएगा कभी। खैर यहां से हम लोग निकल लेते हैं रोजोक की तरफ। और देखो आपको पता है मैं रोजोक की पहाड़ी जाता हूँ, लेकिन इस बार ना भाई फ्लेयर चल रखी होती है, तो मैं बोलता हूँ भैया सीधा फ्लेयर पे ले लो। हाँ मतलब पहाड़ी जाएंगे फिर दोबारा नीचे आएंगे ढीठ की तरह यार, उससे बढ़िया सीधा फ्लेयर पे ले लेते हैं। तो देखो ड्रॉप तो कद्दू भी नहीं गिरा होता, अभी मैं गाड़ी घुमा रहा होता हूँ, बस ढूंढ रहा होता हूँ बंदे किधर हैं, और बाद में पता चलता है यार बंदे मुझे ढूंढ रहे होते, तो हाँ यहीं पे बैठे पड़े हैं सब। अब आपने वो गाना सुना होगा ना भाई, झलक निकला जा, भाई सेम वही सीन चल रहा है। मतलब भाई ने बस अपना मुखड़ा दिखाया, झलक दिखाई और भाई फिर से नीचे गया, अब कहीं और से मुखड़ा दिखाएंगे।
अब देखो इस मैच में क्या हो रहा था यार, मुझे समझ नहीं आ रहा था। मतलब जिसको नॉक किया उसके अलावा जो उसके बगल में जो झलक निकलाजा वाले सीन कर रहा है ना, सब मुंडी दिखा रहा है, वापस जा रहा है यार, उसे मैं गोली पेल ही नहीं पा रहा था। मतलब ऐसा लग रहा था यार उस बंदे को मैं गोली मार ही नहीं सकता, पता नहीं क्यों। तीन चार बार स्प्रे दिया भाई, एक भी गोली मुश्किल से मारी है मैंने। खैर एक नॉक किया है और पीछे से भी बंदे आ रहे होते हैं इनके।
मेरे सामने अंदर आ गया।
और जैसा कि आपने अभी फिर देखा यार, मैं उसे फिर से नहीं पेल पाया गोली, क्या ही हो रहा है पता नहीं। खैर आखिरकार जाके उस बंदे को गोलियाँ लगती है मेरी, और ये लो एक और गलत सीन यहीं पे हो जाते हैं।
ओ इसके नेड में
अब देखो मैं झूठ नहीं बोलूँगा, जब वो बंदा नेट खींच रहा था ना, मैं समझ गया था, मुझे पता था यार कि अगर यहाँ से मैं नहीं हिला तो भैया डैमेज या पेटी पक्का बनेगी। लेकिन ढीठ होने के कारण, वैसे आलसी होने के कारण, मतलब मैंने भी अपना नेट खींच लिया था, तो मैंने बोला यार मैं कहीं नहीं जा रहा, मैं भी नेट फेंकूँगा। बस फर्क इतना होता है यार, उसका नेट से मेरा टीममेट और मेरी हेल्थ की ऐसी तैसी हो जाती है और मेरा नेट कुछ भी नहीं उखाड़ पाता। कोई नहीं, एक एम से जुगाड़ लगाया, यहाँ पे चार बंदे बैठे होते हैं, इन सबको पेल दिया और यार अब इनकी फ्लेयर ड्रॉप लूटेंगे, कतई मजा आ जाएगा यार। मतलब इतना जो भी यहाँ पे गलत सीन किए वो सब ठीक हो जाएँगे इनकी फ्लेयर ड्रॉप लूट के। इसी के साथ रोजोक की पहाड़ी में आ जाता हूं मैं, है ना, क्योंकि यार एक बार तो आना ही पड़ेगा एक मैच में। लेकिन यहाँ पे आके पता चलता है कि भाई बंदे आगे लड़ाई भिड़ाई कर रहे हैं।
वो नॉक किया उसने।
अब वहाँ पे दो स्क्वाड आपस में मेहनत करके लड़ रहे होते हैं, एक बंदा किसी को नॉक करता है और मैं देखता हूं यार फ्री की किल तो मैं पेटी बना देता हूं सीधा। और ये वाला बंदा न जाने कौन सी स्क्वाड का होता है, मतलब भाई पत्थर के पीछे आ चुके हैं, है ना, इसके बंदे पीछे ठिल रखे बिल्कुल नोक नोक पड़े होते हैं, लेकिन हमारे भाई भग के इधर आते तो मैं बोलता हूँ यार इसे पकड़ लो। तो पहले मुझे लगता है यार बंदा उसके पीछे बैठा होगा, लेकिन बाद में पता चलता है यहाँ तो सांप का चक्कर मौत से टक्कर चल रहा है। और ये बंदा भी भैया दबा के फ्री फायर पेलता है, मतलब पता नहीं कौन सी गन चला रहे होते भाई, सारी की सारी गोली फूक दी इन्होंने हवा में। मैं बोलता हूँ यार अभी पेलना पड़ेगा इसे, नहीं तो ये रिलोड करके यार फिर से वही सीन होंगे। तो इसको धैड़ पैड़ पेलता हूँ, इसके बंदों की पीछे पेटी बन जाती है गाड़ी के बगल में। तो यार जो दूसरी स्क्वाड इनसे लड़ रही होती है वो उसे लूटने आ जाते हैं।
और यहाँ पे एक और देखने वाली बात यह है कि भैया दो स्क्वाड से तो लड़ ही रहे हैं, लेकिन लाल जोन को भैया अपने ऊपर ही बनना है, चाहे कुछ भी हो। मतलब इस, मैं आज तक ना समझ नहीं पाया हूँ कि क्यों है ये लाल जोन गेम में, इसका मकसद क्या है, पबजी चाहता क्या है कि हम क्या करें लाल जोन से यार, क्यों है ये पबजी में, क्यों, मैं अभी तक नहीं समझ पाया हूँ भाई क्यों।
रिवाइव दे रहा है।
अब देखो यहाँ पे ना इन बंदों को अच्छे से पता होता है कि एक और स्क्वाड है, है ना, मतलब एक टीम तो ठिल जाती है पूरी, लेकिन ये पता नहीं क्यों उसके बाद भी ओपन में लूटने के लिए आ रखे हैं। मतलब या तो भैया ये कतई बिल्कुल नंगे होंगे, इन पे लूट के नाम पे कपड़े तक नहीं होंगे तभी ये वहाँ लूटने गए, नहीं तो यार क्यों ऐसा रिस्क क्यों लेना है भाई। मतलब ये ऐसे ओपन में जाना, वो भी तब जब नीला जोन आ रहा है भैया, पीछे से डीपी डूपी पटक रही है यार, उसके बाद भी ओपन में लूटने जा रहे हो तो यार पेटी ही बनेगी। और उसके ऊपर से इन्होंने बीएमडीआर न जाने क्या क्या मंगा रखा है। मतलब देखो बीएमडीआर ठीक है यार, काम आ जाती है कभी कभी, मानता हूं मैं इस बात को, अगर आप एंड के जोन में चलाते हो, है ना, गेम खत्म होने वाला है, पांच दस मिनट बाकी है, चला दो यार, काम आ जाए क्या पता। लेकिन यार अभी यहाँ गेम चल रहा है भैया, पचास बंदे जिंदा है ना, आधी दुनिया जिंदा ही है, लूटिंग ही चल रही है बंदों की, फिर भी बीएमडीआर मंगा रखी है यार, क्यों बर्बादी क्यों करनी है प्लेयर की। वैसे मुझे बोलना नहीं चाहिए बर्बादी, है ना, क्योंकि मैं लगभग हर मैच में प्लेयर बर्बाद करता हूं, हर मैच में।
ओ भाई। ओ तू नॉक हो गया।
अब देखो यार एक चीज ये है कि टाइम आ गया है बहाना बनाने का, ठीक है, लेकिन इस बार ना भाई नकली बहाना नहीं दूंगा भाई, सही में थोड़ा मतलब थोड़ा सुनने लायक बहाना होगा। अब देखो मैं बहाना बताता हूं कि यार यहाँ पे मुझे क्या बहाना देना चाहिए। वैसे दो किल यहाँ पे भी मिल गई जो कि सही है, मुझे लगा था यार पेटी बनेगी, लेकिन हाँ अभी जिंदा है। तो देखो जब मैं बग्गी से चौड़ में इधर आ रहा था ना कतई धूम 69 के सीन करते हुए, मैंने देखा यार वो जो पहला घर होता है ना, वो जो लाल घर होता है जिसपे कतई महंगी छत होती है, वहां पे जीप ठुकी पड़ी है, है ना। मैं सोचता हूँ यार जीप ठुकी है, बंदे भी उसमें होंगे, है ना। देखो यार अब ज्यादा आईक्यू तो है नहीं, है ना, तो सस्ता आईक्यू दिमाग लगाते हैं, डेढ़ आईक्यू दिमाग। मैंने बोला यार ये बंदे वही होंगे, मस्त यहाँ पे गाड़ी रोकेंगे, आराम से घर टू घर आगे जाएंगे और उस बंदे की पेटी बनाएंगे। लेकिन असल में क्या होता है, बंदे इधर पीछे बैठे पड़े होते हैं, है ना। और अगर आपको लग रहा है यार कि यही गलत सीन है तो आप गलत हो, क्योंकि दोबारा गलत सीन होते हैं।
वो अबे यार ऊपर ही है। भाई साहब क्या कैंपर है ये।
यार।
और इस मैच में मुझे पता चलता है कि यार कभी-कभी डेढ़ आईक्यू दिमाग भी सही हो सकता है। मतलब सीन क्या होता है, ये दोनों भैया यहाँ पे दो स्क्वाड होती है, है ना। एक ये भाई जिन्होंने मेरे भाई की पेटी बना दी है कतई, ये अलग टीम का होता है और वो तीन बंदे अलग वो दूसरी टीम के होते हैं। तो यहाँ पे दो स्क्वाड के बंदे बैठे होते हैं, ये गाड़ी जहाँ ठुकी होती है वहाँ पे बंदे होते हैं, ये बंदा इसी घर पे होता है। और मैं सही बता रहा हूँ, मतलब ये जो ए डब्ल्यू एम लूटने में ना मेरी बहुत फट रखी होती है। मतलब मैं आ रहा हूँ, जा रहा हूँ, लूट रहा हूँ, फिर वापस आ रहा हूँ, भैया फटके चार हो रखी होती है। तो मैं स्मोक वगैरह करके लूटता हूँ यार, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई और कहीं और पे कैंप करके पेल दे। और जब किस्मत में ठिलना लिखा होता है ना भाई, आप ठिलते ही हो, चाहे कुछ भी हो जाए। मतलब हमें लगा था यार ये दो गाड़ी से आए होंगे, है ना, दो बंदे उधर भैया कतई टूर्नामेंट की तरह ये खेल रहे होंगे, है ना, कतई रैंक पुशिंग चल रही होगी। लेकिन भाई यहाँ पे एक अकेला बंदा इस घर पे कैंप करके बैठा होता है, बगैर फुट स्टेप दिए कोई गोली नहीं चलाता भाई, पर जब चलाता है ना भाई सीधा पेटी बनाता है। खैर उसके बाद मैं वही सस्ती बग्गी में इधर आ जाता हूँ, है ना, गाड़ी की ऐसी तैसी हो रखी होती है सबकी और किसी में पेट्रोल भी नहीं होता। तो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ, देखो ए डब्ल्यू एम होती है भाई उस पर, और मैं समझ नहीं पा रहा कि उस बंदे पे कैसे है ए डब्ल्यू एम। मतलब जिस हिसाब से उस भाई ने उस घर पे कैंपिंग बिछा रखी थी ना, मुझे लग नहीं रहा था उस पे ढंग की गने होंगी। लेकिन भाई पे A W M plus M four होती है, तो हाँ दोनों की दोनों मैं उठा चुका हूँ। लेकिन एक बात ये याद रखनी है कि ये भाई मैं अकेला बंदा नहीं हूँ जिस पे ए डब्ल्यू एम वगैरह है, क्योंकि जो आगे टीम है ना भाई, उन बंदों पे भी A W M car ninety eight न जाने क्या क्या होती है। और यहाँ पे देखो यार ए डब्ल्यू एम फ्री की मिली है तो थोड़ी गोली बर्बाद करना तो बनता ही है। लेकिन कुछ देर बाद मुझे पता चलता है कि यार उन लोगों पे भी ए डब्ल्यू एम है, तो मैं ना भाई बहुत तमीज से पिक करूंगा, क्योंकि देखो अब गेम सोलो वर्सेस स्क्वाड बन चुका है और यहाँ पे यार नोक नूक नहीं होते, यहाँ सीधा पेटी और हरा धुआं निकलता है।
ये क्या कर रहा है? अबे लेफ़्ट हो जा लेफ़्ट हो जा।
और ये गेम मेरे समझ के पार है, मतलब वो बंदा क्या गया होगा ओपन में करने, मतलब कौन से नशे भाई, कौन से गत्ते फूक के लोग गेम चालू करते भाई, ओपन में क्यों है वो बंदा अभी तक।
हाँ। वाह।
अब देखो वहाँ पे मैं दो बंदों को नॉक कर चुका हूं, है ना। अब मैं क्या करता, अगर वहाँ पे जोन होता तो मैं अंधा रस करता, बिल्कुल धैड़ पैड़ गाड़ी इस कदर भगाता कि पूछो मत, सीधा ठोकता। भले ही मेरी पेटी बनती है ना, जो कि कई बार हो जाता है अंधा रस करने में, लेकिन अपन इस बार ये नहीं करता, क्योंकि देखो जोन भैया आने वाले हैं और जोन भैया काफी छोटे हो चुके हैं, तो इस बार जो लात लगेगी ना बहुत जोर के लगेगी यार। और देखो वो लोग, कुछ लोग ठिल भी जाएंगे जोन से अभी, है ना, देखते रहो आप। तो मैं क्या करता हूँ, जोन में आके इंतजार करता हूं उन लोगों का कि यार वो लोग आएंगे और मैं उनकी पेटी बनाऊंगा, लेकिन उनकी पेटी यार जोन भैया ही बना देते हैं।
ओपी।
और भाई यहाँ पे ऐसा नहीं है कि यार मैं जोन में आया तो यहाँ पे गलत सीन नहीं होंगे। मतलब एक बंदा भक्के रस कर रहा होता है, एक बंदा गाड़ी पेल रहा होता है, लेकिन दोनों के दोनों को ठिला के रख दिया है। और एक आध जो बंदा मैंने नॉक किया था, एक बंदे की मुझे किल मिल चुकी होती है और उसकी पूरी की पूरी टीम जोन भाई ठिला देते हैं। खैर यहाँ पे दो नॉक है तो यार तीसरा भी कहीं ना कहीं तो जरूर होगा और दिख जाता है वो मुझे।
राइट वाले का नहीं तुझे उसका उसका किल मिला था पता है। वो जो तूने घर पे नॉक किया था उसका।
और ये तीन बंदों ने मेरे पे तीन तरीके से हमला करने की कोशिश की। पहला बंदा आया भगते हुए बिल्कुल चौड़ में ओपन से, दूसरा बंदा ओपन गाड़ी में आया और तीसरा भाई यार सांप का चक्कर मौत से टक्कर करना चाह रहे थे लेकिन उन्हें भी लेटा दिया। कतई मिनी चौदह पटका रहे थे यार, गलत सीन हो जाते। तो देखो एक अच्छी बात यह है कि दो, दो किल मुझे मिल चुकी है ए डब्ल्यू एम से, है ना। एक बंदे को जोन के बाहर ही नॉक किया था, उसकी किल आ चुकी है तो सही है वो भी काफी। लेकिन दो किल कम हुई, मतलब जोन से ढिल गया, नहीं तो मैं ही पेलता या वो मुझे पेल देते। लेकिन यार कोई बात नहीं, अभी के लिए अपन जिंदा है। और मैं बस ये सोच रहा हूं कि करूं क्या, मैं कतई वो क्या बोलते हैं उसे संकट में, हाँ मैं दुविधा, हाँ दुविधा में आ चुका हूं कि भैया जाए तो जोन में कैसे जाएं। क्या मैं ये सस्ती बग्गी ले जाऊं जो कभी भी फट जाती है, या ये ओपन गाड़ी ले जाऊं जिसपे सीधा सर पे गोली लगती है। तो मैं ये गाड़ी को चुनता हूं।
नहीं ओपी मैन।
और ये चीज करके ना भाई कतई मजा टैप ही आ गया। मतलब मैं गाड़ी से आया, गाड़ी रोकी, सांप को पेला, गन बदली और सीधा गलती से हेडशॉट पेला यार। मतलब यार ये करके ना एक अलग फीलिंग टैप आ गई थी कतई। तो यार अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो पेल दो लाइक के बटन को कतई, उस पे हेडशॉट मारो, स्प्रे दे दो, बस नीला टैप कर दो यार, आपको भी एक अलग सी फीलिंग आएगी। और अगर आप देखोगे तो यार इस वीडियो में एक ही चीज की कमी है, मतलब गलत सीन भी हो गए, पेटी पार्टी भी दबा के बन गई, एक चीज अभी भी बाकी है, वो है झाड़ी या स्मोक में एडजस्ट, है ना। तो क्यों ना यार सूखी झाड़ी में दोबारा से एडजस्ट हो जाए। मतलब एक बार स्नाइपर से किया था, ए डब्ल्यू एम छटकाई थी, अब क्यों ना एम फोर पे लिया जाए। तो जा रहा हूं मैं गाड़ी लेके, सांप का चक्कर मौत से टक्कर हो ही चुका है तो एडजस्ट भी हो जाए अब।
वो रहा।
Nice nice.
अब झाड़ी में एडजस्ट यार बाद में बात करेंगे मतलब अभी मैं ये वॉइस ओवर करने बैठा हूँ और बाहर कोई भोंपू बजा रहा है। ठीक है, मैंने अभी चार बार, चौथी बार बोल रहा हूँ मैं ये लाइन। थक चुका हूँ मैं, ये देखो फिर से, अरे भाई क्या ही बताऊँ यार। खैर वो सब छोड़ा यार, झाड़ी में एडजस्ट किया, सूखी झाड़ी में एडजस्ट किया, आखिरी बंदे की पेटी बना दी, कतई सांप बन के बैठे थे भाई। लेकिन यार एडजस्ट उडजस्ट तो कर ही देते ठीक ठाक। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए यार। जाते जाते पेल दो लाइक के बटन को, है ना, क्योंकि जिस जिस कदर मैं इस बाहर ये जो बंदा भोंपू बजा रहा था उसे पेलने जा रहा हूं ना, आप लाइक के बटन को पेल दो, बस नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो Subscribe करो, क्योंकि ऐसे गलत सीन और सस्ती कमेंट्री भैया चलती रहती है, मतलब एडजस्ट उडजस्ट करते रहते हैं हम। तो Subscribe जरूर करना, पेल दो Subscribe के बटन।